दोस्तो आज की स्वीडियों में हम बात करने वाले हैं वाट्सअप पर वेरिफिकेशन प्रोब्लम के बारे में जब हम फेरिफिकेशन करते हैं तो वहाँ पर आपको टैमिंग कौशन मिल जाता है तो उस timing के option को कैसे remove कर सकते हैं उसका कैसे हम solution कर सकते हैं इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ और आपको कुछ opinion भी दूँगा कि आपको ऐसा करना नहीं चाहिए तो अगर आपका opinion जो आप follow करते हैं तो आपको फिर दिक्कत नहीं आएगी तो आपको मैं यहाँ पर अपने number डाल कर दिखा देता हूँ कि मेंजे time आ रहा है या मेरे number पर नहीं आ रहा है तो यहाँ पर मैं number को डाल देता हूँ और यहाँ पर next पर click कर देता हूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं, यहां पर हमारे टाइमिंग आ रही है तो मैं इसको fix करके आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे इसको fix कर सकते हैं तो चलिए दोस्ते चोटीची वीडियो को start करते हैं तो गाइस सबसे पहले आपको ध्यान लगना है कि आपका नमबर आपको आपर आप नमबर देख सकते हैं यह आपका नमबर सही होना चाहिए आपके मोबाइल में होना चाहिए अदरवाइस आपके मोबाइल में नहीं है तो दूसरी के मोबाइल में वह वेरिफिकेशन तो यहां पर जो भी एक्सर आयए वह आपको डाल देना है अकर तो जो है उसको वरोंग नमबर पर किलेकर करके अपना नमबर सही डाल लेना है तो यहां पर आपको वह constitu दूसरा नेगा कर अपो बैंना नमबर डॉबारा डाले तह हूं मेरा तो यहाँ पर मैं इसको आगे का प्रोसेस आपको बता देता हूँ तो के पर मैं किलिक कर देता हूँ तो यहाँ पर दूस्तो टू डेज रिसेंड टू डे का उप्सन आ रहा है तो लेकिन दूस्तो आपको ध्यान देना है कि नीचे भी आपका कोल का उप्सन आता है तो यहाँ पर आपको call पर click करके verification मंगवा लेना है अगर आपका SMS से नहीं आ रहा है लेकिन अगर आपका call का भी time जाद है हो चुका है तो आपको क्या करना चाहिए वो आपको इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा तो चलिए दोस्तो उसको हम solve कर लेते हैं कि क्या इसका solution है तो यहाँ पर मैं अपना number दुबारा से डाल देता हूँ दोस्तो गलती से होया होगी बार तो मैं इसको next पर click करके contacting पर लगा देता हूँ और okay कर देता हूँ तो यहाँ पर आपको back आना है back नहीं आना दोस्तो आपको minimize करना है अगर आप back कर देंगे तो आपको दुबारा से process इस्टार्ट हो जाएगा तो यहाँ पर आपको जाना होगा फिर दोस्तो अपने mobile की settings में mobile की settings में जाने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको time and date पर जाना है तो आप देख सकते है time and date यह रहा हमारा तो इस time and date पर आपको जाना होगा तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा दोस्तो यहाँ पर आपको दो option on होया है मिलेंगे तो यहाँ पर आपको इसको off कर लेना है उसके बाद दोस्तो यहाँ पर आपको अपने time and date को थोड़ा थोड़ा करके बढ़ाना है यासे एक घंटा बढ़ा दिया फिर बस आपको एक घंटा ही बढ़ाना है और फिर minimize करके अपने WhatsApp पर चले जाना है ठीक है दोस्तों आपको इतना करना है फिर दोस्तों वापसी जाना है तो यहाँ पर something एक घंटा और आपको बढ़ा देना होगा तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक कर दे तो हर बार आपको WhatsApp को जरूर कोलना होगा क्योंकि विज़े वेरिफाइब होता है तो उसमें ज्यादा दिक्कत नहीं आती आपका time and date कम होता चले जाता है लेकिन अगर आप एक साथ कर देते हैं तो फिर दिक्कत आ सकते हैं फिर WhatsApp समझ जाता है कि यह एकदा भी spam कर रहा है तो आपको ध्यान लगना है कि थोला थोला time आपको बढ़ाना है तो ध्यान लगना किएगा कि यह जो process है हर किसी के mobile में work नहीं करता है यह 100% मैं सोर नहीं हूँ कि मेरे mobile में यह work करेगा या मेरे दूसरे mobile में work करेगा या आपके mobile में work करेगा क्योंकि कुछी device में यह work करता है क्योंकि मैंने इस से पहले वाले अपने mobile में करके देखा था तो यह work कर रहा था लेकिन इस mobile में सायथ करे या ना करे तो यह आपके mobile में भी ऐसा हो सकता है लेकिन आपको मैं पूरा sure नहीं हूँ कि ऐसा हो सकता है या नहीं हो सकता है तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा date, time and date और बढ़ा देता हूँ तो ऐसे करकर के आपको थोड़ा पास लाना है और WhatsApp को दुबारा खोलते रहना है तो सहा है दुस्तों मैं यहाँ पर अपनी एक date बढ़ा लेता हूँ और 17 तारिक पर लगा देता हूँ और रोके कर देता हूँ और फिर WhatsApp को खोल लेता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा 2 डे आ रहा था उसके बाद हमारा 2 मेरो आ चुगा है तो आप इस तरीके से अपने time and date को बढ़ा सकते हैं और उसके बाद आपका verification आपके पास आ जाएगा यह दुस्तों 100% में store नहीं हूँ कि मैं आपको बताया है कि यह हर किसी के mobile में work नहीं करता है अगर आपका mobile में work कर जाता है तो congratulations लेकिन हर किसी के mobile में work नहीं करेगा तो दोस्तों यही एक process है अगर आप इस process को follow करते हैं तो सहाध आपका process यह work कर जाए otherwise दोस्तों नहीं करता है तो इसमें दोस्तों आप वो वीडियो को चाहिए dislike कर सकते है मुझे कोई दिक्कत नहीं है उससे लेकिन दोस्तों यह मैंने आपको पहले बताए हर किसी के mobile में work नहीं करती है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक जरूर कीजेगा और नहीं पसंद आई हो तो dislike कीजेगा और चैनल को subscribe भी कर लीजेगा क्योंकि दोस्तों हम आपके support के बहुत ज़्यादा जरूरत है और दोस्तों हम आख खुशी मिलती है जब हमारे चैनल को subscribe करते हो तो प्लीज चैनल को subscribe जरूर करें तो वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत सुक्रिया